नमस्ते, स्टडी लैब्स पे आपका स्वागत है। हमने वन होल बॉटल में देखा था कि जैसे ही हम बॉटल में एक छेद करते हैं और पानी उसमें भरते हैं और ढक्कन बंद कर देते हैं तो वो निकलना बंद हो जाता है प्रेशर की वजह से। लेकिन हमने उसमें एक ये भी सोचा कि क्या होगा जब हम जो छेद है उसको ऊपर नीचे कर सके रियल टाइम में। हम अलग अलग बॉटल्स लेके यहाँ छेद करते हैं, दूसरे में यहाँ छेद कर दे, तीसरे में यहाँ छेद कर दे, तो हमें पता चल रहा है। लेकिन क्या हम रियलिटी में मतलब रियल टाइम में एक ही बॉटल में हम क्या होल को ऊपर नीचे कर सकते हैं? तो उसके लिए मैंने कुछ सेटअप बनाया है, पहले देख लेते हैं इस सेटअप को मैंने क्या बनाया है और फिर हम इससे experiment देखते हैं।
तो मैं ये सेटअप आपको एक्सप्लेन करता हूँ। आप यहाँ मैंने एक छेद किया और क्योंकि ये छेद तो अब ऊपर नीचे कर नहीं सकते तो मैंने क्या किया कि इसके अंदर एक ये जो ट्यूब है ये डाल दी, अंदर भी है और बाहर भी है, और इसको यहाँ पे हॉट ग्लू से बंद कर दिया। अब मैं इस ट्यूब को ऊपर नीचे लेकिन कर सकता हूँ। ये जो आप बाहर वाला ट्यूब देख रहे हैं, ये वाला ट्यूब, ये ऊपर नीचे हो सकता है और ये ऊपर नीचे करके मैं इस होल से यहाँ पे ये फिक्स नहीं रहा। अब ये अगर मुझे नीचे करना है तो मैं नीचे लेकर आता हूँ, अगर मुझे ऊपर लेकर जाना है तो मैं इस होल को ऊपर नीचे लेकर जाऊंगा। सेम यही जो उसका ट्यूब का दूसरा एंड था, मैंने उसके साथ भी यही किया। आप अंदर देखेंगे तो आपको यहाँ दिखेगा कि जो अंदर वाला ट्यूब है वो इस ब्लैक जहाँ पे ये लकड़ी लगी हुई है, ये उसका बाहर वाला जो दूसरा एंड है वो है, और ये भी अंदर ऊपर नीचे हो सकता है।
आप देख सकते हैं कि इससे अभी पानी निकल रहा है और जैसे जैसे मैं इसको डेप्थ पर लेकर जाऊंगा, नीचे लेकर जाऊंगा, ये थोड़ा सा इसका इंक्रीज हो रहा है, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे टर्न्स हैं और इस वजह से बहुत ज़्यादा हमें नहीं मिल रहा है। लेकिन जैसे जैसे ऊपर आऊँगा इसका जो फ्लो है वो ऑब्स्ट्रक्ट हो रहा है, धीमे हो रहा है, कम हो रहा है। और, और ऊपर आने पे पानी के लेवल पे आप देखेंगे कि रुक भी जाएगा एक पॉइंट पे। जब ये बाहर, ये वाला जो अंदर वाला है ये जब बाहर निकल जाएगा इससे तो ये वाला बिल्कुल ही रुक जाएगा। जैसे जैसे ये नीचे जाएगा ये धीमे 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 करके स्टार्ट होगा फ्लो होना इसका, और जैसे ही ये बिल्कुल नीचे तक पहुंचेगा आपको दिखेगा कि ये फ्लो तेज़ हो गया है। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हाइट पे डिपेंड करता है कहीं ना कहीं। पी बराबर एच रो जी होता है, हम जानते हैं, और जैसे ही हम ज़्यादा डेप्थ में जा रहे हैं प्रेशर इंक्रीज हो रहा है और इसी वजह से उसका फ्लो भी हमें इंक्रीज होता हुआ दिख रहा है।
तो इसमें तीन वेरिएशंस हो सकते हैं, मैंने एक ही वेरिएशन किया है। पहला कि आप बाहर वाले जो ट्यूब का है उसको फिक्स रखिए और अंदर वाले को ऊपर नीचे करके देखिए क्या चेंज आ रहा है। दूसरा आप ये कर सकते हैं कि अंदर वाले को फिक्स रखिए और बाहर वाले को ऊपर नीचे करके देखिए कि क्या हो रहा है। और तीसरा वेरिएशन कि मैं इन दोनों को ही मैंने इस तरह से एक लकड़ी से बांध दिया है और मैं जब ऊपर नीचे करूंगा तो ये दोनों ही ऊपर नीचे होंगे।
तो इसमें आप बाकी के दो वेरिएशन जरूर ट्राई करिएगा कि जब बाहर वाले होल को फिक्स करके अंदर वाले को ऊपर नीचे करेंगे तब क्या होगा, और इसी का उल्टा।